हेलो दोस्तो वेलकॉम बेक टू माई यूटुब चैनल मैं हूँ अभी का कैसे है आप सब लोग दोस्तो एक जो बात है वो बहुत हद तक लोग मानते है कि एंटेरियर प्लासेंटा रहता है तो आपको बेती होती है और अगर आपका प्लासेंटा जो ही वो पोस्टेरियर रह जो कि अलग से मैं आपको रिप्लाइ नहीं कर पाती हूं तो मैं सोची क्यों ना इसके ओपर अलग से वीडियो मना दू मैं तक आप लोग का जो भी क्वेस्टिन है वो क्लियर हो जाए तो दोस्तों सबसे पहले जो आपको ये बात बताते है कि अगर आपको पोस्टेरियर रहता है तो आपको बेटा होता है और वहीं पर अगर आपको एंटेरियर प्लासेंटा रहता है तो आपको बेटी होती है तो दोस्तों ये जो बात है बहुत हत्त गलत साबित होता है हाँ बहुत सारी केस में सत्थ भी साबित हो जाता है 50-50 इसको आप मानके चल सकते है यान का ही होगा लेकिन अब भी मैं आपको अपना personal experience बता देती हूं जबी मैंने baby boy conceive किया था तो जो मेरा placenta है वो posterior था तो मेरे case में यह सच साबित हो गया था लेकिन मैंने बहुत सरी ऐसे लोग देखे जिनकी case में यह गलत साबित हो जाता है लेकिन इसको आप बहुत हथक सच करती हूं ऐसे गलत सालत वीडियो बना के मैं आपको कभी भी गुम्रहा करने की कोशिश नहीं करती हूं दोस्तों तो यह जो बात आप मुझे question में पूछते हैं यह बहुत हथक गलत साबित होता है हां बहुत सारे बहुत सारे महिलाओं में सच भी साबित हो जाता है मैं अब बुलियेगा हां अपना पर्टरल एक्स्पिरेंस हमारे शाष्वर करना बिलकुल भी ना भूलियेगा दोस्तों मिलूंगी ऐसी के इनफर्मेटिक वीडियो के साथ तब तक लए टेक कर गाईस लफ यू बाई